नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज नेट हाउस में जो हमने Cucumber लगाया था, उसकी फ़सल को लगभग दो महीने पूरे हो चुके हैं और इन दो महीनों में हमने लगभग 180 क्विंटल के आसपास खीरा इसमें से हार्वेस्ट कर लिया है। एवरेज रेट अभी हमें इसका दस रुपये ही मिल पाया है, क्योंकि अभी रेट काफ़ी डाउन है इस टाइम पे और सात आठ रुपये भी हमने खीरा सेल किया है और बारह तेरह रुपये भी। तो एवरेज अगर मैं पकड़ के चलूँ तो 180 क्विंटल का हमें जो एवरेज रेट मिला है वो दस रुपये के आसपास रहा है। अभी जैसे ही थोड़ा बरसात स्टार्ट होगी तो हो सकता है हमें अच्छा रेट मिल जाए और मिल भी जाएगा, क्योंकि बरसात में जो हमारा बाहर ओपन फार्मिंग करते हैं या जो बिना बांस के या बिना नेट हाउस के खेती करते हैं खीरे की, वो ख़राब होने लगता है ज़्यादा बारिश में। तो उस टाइम पे जो नेट हाउस या पॉली हाउस में Cucumber है, उसका जो रेट है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। तो अगर लास्ट में हमें पंद्रह से बीस दिन का रेट भी अगर अच्छा मिल गया तो उसी में जो एवरेज है वो अच्छी बन जाएगी। यानी कि अभी तक हमने इसमें एक लाख अस्सी हज़ार के आसपास का जो खीरा है वो टोटल इसमें से हार्वेस्ट कर लिया है। अगर मैं इसमें लेबर की बात करूँ तो हमें अगर एक एकड़ में से अगर हमें पूरे में तोड़ाई करनी है तो चार जो लेबर हैं, चार लेबर की ज़रूरत पड़ेगी, जो इसको सुबह से लेके शाम तक तोड़ के पैक करके अच्छी तरह से और लोड कर सकते हैं। और एक दिन छोड़ के हम इसमें तोड़ाई करते हैं। मान लीजिए आज तोड़ाई की तो कल का दिन छोड़ के परसों दोबारा तोड़ाई के लिए हो जाएगा। और ये देखिए आप, अगर मैं आपको दिखाता हूँ पौधे की ग्रोथ और प्रोडक्शन या फ्लावरिंग कैसी है तो वीडियो आप पूरा लास्ट तक देखिए। तो ये आप देख सकते हैं जो पौधे की ग्रोथ है काफ़ी अच्छी है, जो हमारी बेल है वो पूरा ऊपर तक जो पहुंच चुकी है। इसके बाद दोबारा वो उसको उस साइड से घुमा के पलट के दोबारा नीचे फिर आ जाएगी। ये फ्रूटिंग काफ़ी अच्छी है। परसों इसमें हमने तोड़ाई की थी और आज आप देख सकते हैं आज फिर तोड़ाई का हो गया है ये खीरा। यानी एक दिन छोड़ के हमें खीरा तोड़ लेना चाहिए टाइम से, क्योंकि अगर ज़्यादा भारी हो जाता है खीरा, ज़्यादा बड़ा वेट हो जाता है तो उससे जो पौधे को नुकसान पहुंचता है, उसकी ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाती, जो आगे फ्लावरिंग आ रही है वो सूख जाती है। तो इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए। जो तोड़ाई है उसमें कोई ऐसी ढिलाई नहीं करनी चाहिए कि हाँ आज रेट कम है तो हम नहीं तोड़ाई करेंगे, उसका ज़्यादा नुकसान है आपको। तोड़ाई समय से करें। ये देखिए हमने परसों ही तोड़ाई की थी इसकी और आज फिर हम इसकी तोड़ाई करेंगे, क्योंकि ये देखिए सभी का जो साइज़ है वो तोड़ने लायक हो चुका है। ग्रोथ काफ़ी अच्छी है पौधे की, फ्लावरिंग अभी आ रही है आगे। अभी जैसे ये बेल है जो खीरे की, ये दोबारा उस वायर के ऊपर, उस वायर के ऊपर घूम के दोबारा उसको उस साइड से पलट देंगे, फिर दोबारा उतनी ही लंबी ये बेल हो जाएगी। लगभग 25 फीट के आसपास टोटल इसकी दोनों साइड की लंबाई हो जाएगी बेल की।
और उम्मीद है कि 400 से 500 क्विंटल खीरा इसमें से हमें मिलना चाहिए, जो इसके पूरे लाइफ साइकिल में है, क्योंकि अभी तक जैसे लगभग 200 क्विंटल तो हो ही चुका है 180 के आसपास। तो और हमने जो परसों तोड़ाई करी थी इसकी तो 130 130 जो थैली थी वो भरी थी 20-20 के जी की, यानी कि ये 25-26 क्विंटल और सत्रह अठारह क्विंटल से लेकर छब्बीस क्विंटल तक इसमें एक दिन छोड़ के आराम से तुड़ाई हो जाती है। तो लास्ट में जितना भी इसका हमारा टोटल खर्च आएगा, टोटल लेबर कॉस्ट या जो भी हम फर्टिलाइज़र यूज़ कर रहे हैं या जो भी पेस्टिसाइड यूज़ कर रहे हैं या ट्रांसपोर्टेशन चार्ज जो भी है, वो सब खर्चा निकाल के हमें नेट प्रॉफिट कितना मिलता है इस एक एकड़ नेट हाउस से, वो मैं आपके साथ जानकारी शेयर करूँगा, ताकि अगर कोई भी किसान भाई इसको लगाना चाहे तो उसको सच्चाई मिले कि हाँ मुझे इसमें एक्चुअल में प्रॉफिट होगा। ऐसा नहीं है कि आ, किसी ने बोल दिया कि हाँ आपके यहाँ पे खीरा सात सौ आठ सौ निकल जाएगा और पंद्रह सोलह लाख का एक बार में निकल जाता है। ऐसा नहीं है। आपको अगर मेहनत करोगे तो अच्छे रिज़ल्ट आपको ज़रूर मिलेंगे। मैं जब ये क्रॉप का लास्ट होगा तब मैं उस टाइम पे आपको एक वीडियो शेयर करके इसकी डिटेल में प्रॉफिट कितना हुआ या ख़र्चे क्या क्या हुए या क्या नुकसान है या फ़ायदा है, वो सब आपको डिटेल में शेयर करूँगा। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। Thank you.